अस्सलाम वालेकुम। गर्मा गर्म पानी में आज हम दही डालेंगे और दही डाल के बनाएंगे इफ्तार के लिए पांच अमेजिंग रेसिपीज़। आप इसको सहरी में भी खा सकते हैं क्योंकि एक जो रेसिपी है वो आप सहरी में भी ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपीज़ है सारी की सारी। तो जल्दी से चलते हैं रेसिपी की तरफ। उसके लिए एक बर्तन लेंगे और इसमें हम पानी शामिल कर देंगे दो कप। बाकी इंग्रेडिएंट्स क्वांटिटी आपको साइड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये पानी डालने के बाद इसमें बॉयल आने देंगे। साथ ही जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो इसमें ऑयल शामिल कर लेंगे और इसमें नमक आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डालने के बाद हमने इसमें क्या करना है कि जब इसमें बॉयल अच्छा आ जाएगा इसमें वन थर्ड कप हमने दही शामिल करना है और दही को शामिल करने के बाद आपने मिक्सर से अच्छी तरह से इसको फेंटना है, मिक्स करना है ताकि कोई भी लम्स ना रहे पानी में, दही की गुठलियाँ ना बनने पाएँ। इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। उसके बाद आप Ajwain लें, उसको हल्का सा क्रश करें और क्रश करने के बाद इस दही वाले बैटर में आप डाल के इसको अगेन थोड़ा सा मिक्स करें। उसके बाद इसकी फ्लेम ऑफ कर देनी है। फ्लेम ऑफ करने के बाद इस बर्तन को आप उतार लें, साइड में रखें और इसमें आप हम शामिल कर देंगे Maida. Maida शामिल करने के बाद इसको अच्छे से ही मिक्सर से हमने मिक्स करना है क्योंकि ये बैटर अभी पानी बहुत गर्म है तो हाथ से तो हो नहीं पाएगा, तो मिक्सर से ही ये भी आप करें। और जब फिर आपको लगे कि हाँ ये बैटर इस तरह का हो गया है कि आप टच कर सकते हैं तो बस मिक्सर को इस तरह से आप साफ़ कर लें, ये आराम से क्लीन हो जाता है, कोई मसले वाली बात नहीं है। इसको थोड़ा सा झटकें और इस तरह से हाथों से आप इस तरह से इसको साफ़ कर लें, मिक्सर साफ़ हो जाएगा। इस तरह से जिस तरह हम रोटी का आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा सॉफ्ट हमने ये आटा लगा के तैयार करना है। इसकी मज़ेदार सी डो हम बना लेंगे। जब डो रेडी हो जाएगी इसमें हम ऑयल लगा के, और ऑयल के साथ हमने इसको नीड नहीं करना, गूंदना नहीं है, बस हल्का सा ऑयल इसके अतराफ़ में लगा देना है, ऊपर नीचे हर जगह लगा के, और बस इसको डो हमने साइड में रखनी है। इसको कवर करना है और तकरीबन आधे घंटे इसको रेस्ट में दे दें। एक दो घंटे भी हो जाएं तो मसला नहीं है, इसको रेस्ट में छोड़ देंगे। ये तकरीबन आधे एक घंटे के बाद आ, हम इसको चेक कर लेंगे। इसके बाद हम इसको हल्का सा नीड और करेंगे, ज़्यादा गूंदना नहीं है, बस एक दो पंच हम इसमें <laughs> मारेंगे और बस ये हमारी डो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इसको हम साइड में रख लेंगे। साइड में रखने के बाद एक डो ले लिया, इसको बेल लिया है मैंने, आड़ा टेढ़ा जैसा भी आप बेलें बेल बना लिया। अब फ्लावर समोसा बनाएंगे। उसके लिए देखिए मैंने चकोर इस तरह से चार पीसेस लिए हैं, एक ही साथ मैं दो समोसे आपको बना के दिखा रही हूँ। तो इसके बीच में हमने आलू वाली फिलिंग रखनी है। इस फिलिंग की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक भी दे दूंगी। ये कमाल की फिलिंग की रेसिपी है, इससे आप 50 प्लस स्नैक्स बना के तैयार कर सकते हैं। तो रेसिपी ज़रूर देखिएगा इस फिलिंग वाली भी। मैंने आपको पांच इफ्तार के अलग अलग स्नैक्स बना के भी दिखाए थे। तो इस फिलिंग वाली रेसिपी को आप बिल्कुल भी मिस नहीं कीजिएगा। और इसी फिलिंग में ये समोसा, फ्लावर समोसा जो मैं बना रही हूँ उसकी डिटेल वीडियो उसी फिलिंग के अंदर है। अभी तो मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और बीच में आपने थोड़ी सी फिलिंग रखनी है, इसको साइड से इस तरह से आपने केयरफुली काटना है जिस तरह से आपको वीडियो में दिख रहा है।
इसके चारों कॉर्नर के बिल्कुल बीच में आपने इस तरह से कट लगाने हैं। सेम इसी तरह आप बाकी जो तीन डो हैं हमारी स्क्वायर शेप की, उस पर भी इसी तरह से आपने कट लगा लेने हैं। दो में मैंने आलू की फिलिंग रखी है, दो डो में मैंने आलू की फिलिंग नहीं रखी है। क्यों, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। फ़िलहाल हमने एक मैदे वाली स्लरी इसमें लगानी है, मैदे और पानी वाली जो स्लरी होती है उसके बीच में ऊपर लगानी है आलू के ऊपर। और यहाँ पे हमने एक डो का कॉर्नर जो है, कोना है, वो उठा के इस आलू की फिलिंग के ऊपर रखना है और जो साइड्स में दो कॉर्नर निकले हुए होंगे डो को, उसको आपस में इस तरह से मिलाना है और ये बस इसका शेप इसको दे देना है। और बीच में आपको पानी और मैदे की स्लरी ज़रूर लगानी है हर बार, ताकि हम जब इसको फ्राई कर रहे हैं तो बिल्कुल भी खुले नहीं। सेम इसी तरह से हम दूसरी साइड के जो हमारी डो है उसको भी हमने इसी तरह से आलू की फिलिंग के ऊपर रखना है और फ्लावर शेप देना है इस तरह। इसकी डिटेल वीडियो मैंने आपको बताया, आप फिलिंग वाली रेसिपी में देख सकते हैं। फुल डिटेल से मैंने आपको बताया कि किस तरह से इजीली आप ये फ्लावर समोसा बना के तैयार कर सकते हैं। अब मैंने जिसमें हमने आलू की फिलिंग नहीं रखी थी उसके ऊपर आपने रखना है। लेकिन ये देखिए आलू की फिलिंग जहाँ दिख रही है ना उस साइड पर डो है, जो जहाँ से आलू की फिलिंग हमें दिख रही है उस साइड को हमने अब कवर करना है दूसरी डो के साथ। तो हमने सेम जिस तरह से पहली डो को फ्लावर शेप दिया था, सेम उसी तरह से हमने दूसरी डो के साथ भी हमने आलू की फिलिंग को कवर करते हुए फ्लावर शेप देना है और इस तरह से हमारा फ्लावर समोसा तैयार करना है। तो ये हमारा मिनी समोसा बन के रेडी हो गया है। इसको हम प्लेट में रख के फ्रीज़ करेंगे। सेम इसी तरह से मैंने दूसरा भी बना लिया। इसको आप प्लेट में रख के पहले फ्रीज़ कीजिएगा, उसके बाद किसी भी जिपलॉक बैग पे आप इसको रखें और इसको फ्रीज़ कर सकते हैं आप आराम से। लेकिन उस बैग के ऊपर आपने कोई भी हैवी चीज़ नहीं रखनी है, वरना इसका शेप ख़राब हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसको फ्रीज़ कर लिया था, इसमें आपको आइस क्रिस्टल्स दिख रहे होंगे, तो ये फ्रीज़ कर लिया था मैंने इसको। एक दिन पहले मैंने बनाया था और अगले दिन मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। आइस क्रिस्टल निकालने के बाद मैं इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गोल्डन फ्राई करूँगी। सब बन के तैयार हो गए। मेरी कोशिश यही थी कि मैं हर स्नैक छोटा छोटा करके बनाऊँ, क्योंकि इफ्तारी में आपको पता है हर एक चीज़ खाने का दिल चाहता है। और फिर ये भी होता है कि एक चीज़ खा ली दूसरी चीज़ भी खाएँ, उस चक्कर में हमारी जो पहली वाली चीज़ होती है उसको हम आधा ही खाते हैं, दूसरी तरफ चले जाते हैं। तो इसलिए छोटी छोटी चीज़ें आप इफ्तार में बनाएँ, बजट फ्रेंडली भी बहुत ज़्यादा रहेंगी, कम चीज़ें लगेंगी, उसके अलावा ज़ाया भी कम होंगी। वन बाइट रेसिपी होगी तो आराम से बंदा खा सकता है, एक दो बारी में ही फिनिश हो जाएगी वो रेसिपी। तो आपको ये ये रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो लाइक कर दें। जल्दी से चलते हैं हमारी फटाफट दूसरी रेसिपी की तरफ, लेकिन उससे पहले आप देख लें कि इसका अंदर से लुक कैसा है हमारे इस फ्लावर समोसे का। फीलिंग बहुत ही मज़ेदार है, इसकी फिलिंग वाली रेसिपी भी आपने ज़रूर देखनी है। तो चलिए जल्दी से चलते हैं हमारी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। इसमें से हम पांच छोटे छोटे से बॉल्स निकाल के तैयार कर लेंगे, पेड़ मतलब बना लेंगे और इनकी रोटियां हम इस तरह से Maida डस्ट करके, तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है, मैदे के साथ ही आप इस तरह से रोटियां बेल लें। देखिए सारी पांच रोटियां मैंने बेल ली थी और साइड में प्लेट में रख दी, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने प्लेट में रोटियाँ सारी बेल के रख ली और हर रोटी के ऊपर मैंने इस तरह से Maida डस्ट किया। Maida डस्ट करने के बाद आपने अगेन दूसरी रोटी रखनी है, रोटी के ऊपर ऐसी ही रोटी नहीं रखनी, पहले आप Maida डस्ट करें उसके बाद आप दूसरी रोटी आप इसके ऊपर रख सकते हैं, वरना ये आपस में चिपक जाएंगी।
तो ये इस तरह से मैंने तकरीबन पाँच रोटियां बना के तैयार कर ली हैं, प्लेट में रख दी हैं। इसको हम साइड में रखेंगे और चलते हैं एक ज़बरदस्ती चीज़ की तरफ जिससे हमारे पराठों में बहुत ही ज़बरदस्त लेयर्स आएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में घी ले लिया है। घी के अंदर हम Maida शामिल करेंगे। Maida शामिल करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका जो बैटर है हमने थिक बनाना है, बहुत ही लिक्विड ही नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा। तो इसकी डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, वरना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगी।
कर लें, इसको साइड में रखें। वापस से आप वो जो रोटियां आपने बेल के रखी थी ना, यहाँ पर साइड में पांच रोटियां एक के ऊपर एक आपने सेट करके रखी थी, वो रोटियां आपने वन बाय वन करके दोबारा से जहाँ आपने ये रोटियां बेली थी उसी काउंटर टॉप पे आपने वन बाय वन एक रोटी रखनी है। और उसके ऊपर ये जो हमने बैटर तैयार करके रखा है घी और Maida वाला, उसको हम लगाएंगे। अच्छे से लगाना है उस बैटर को, इसी से हमारी लेयर्स बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी निकल कर आएंगी। किस तरह आएंगी वो मैं आपको आगे बताऊँगी, लेकिन फ़िलहाल अभी हमने रोटी के ऊपर ये बैटर अच्छे से लगाना है। उसको किसी भी ब्रश से या फिर हाथ से भी आप अच्छे से फैला सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि मैंने ब्रश यूज़ किया है तो आपको भी ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी। ये काम आप हाथ से भी कर सकते हैं। जब हम पराठे बनाते हैं तब तो जल्दी जल्दी में हाथ से ही कर लेते हैं, वरना जो चम्मच होता है सीधे शुरू हो जाते हैं। तो एक के ऊपर एक हम रोटी रखते रहेंगे और पहले ये बैटर लगाएंगे, फिर उसके ऊपर दूसरी रोटी रखेंगे। इसी तरह से हम पाँच लेयर्स के लगा लेंगे। ये मेरी तकरीबन लेयर्स पूरे हो गए थे। ये और उसको इस तरह से आपने रोल कर देना है।
लगाएं और ये मेरी
इन सारी रोटियों को आपने इन सारी रोटियों का इस तरह से रोल बना के तैयार करना है। इसके साइड्स जो है ना वो आपने कट करनी है, लेकिन एक बात आप ध्यान में रखें कि हल्के हाथों से कट कीजिएगा। इनकी साइड्स कट करके एक के ऊपर एक रखूँगी तो ये हमारा एक और पेड़ा भी साइड में बन के तैयार हो गया, क्योंकि वो छोटे पेड़े निकले ना हमारे, तो एक के ऊपर एक रखेंगे तो बराबर हो जाएंगे। तो इन सारे पेड़ों को हमने इस तरह से नाइफ़ से कट करना है, लेकिन हमने इस छुरी को बहुत ही आराम से चलाना है। अगर आपकी छुरी तेज़ है तो तो बहुत अच्छी बात है, वरना इसको आरी की तरह ही आप चलाएं, ज़्यादा दबाना नहीं है, प्रेस नहीं करना, वरना हमारी जो जो लेयर्स हैं ये वापस बाइंड हो जाएंगी। हमने हाथों में लेना है, हाथ के हथेली में इस तरह से आप इसको रखिएगा और हल्का सा आपने प्रेस करना, ज़्यादा प्रेस नहीं कीजिएगा, बस हल्के हाथों से इसको प्रेस करें, इसके लेयर्स बिल्कुल भी ख़त्म ना हो, हल्का हल्का सा इसको प्रेस करें।
इसको हम बंद हो जाएगी।
इसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग बना के तैयार की थी वो इसके ऊपर रखनी है आपने, उसको हल्का सा प्रेस करना है, हल्का सा स्टफिंग को दबाना है और उसके ऊपर हमारा जो दूसरा पेड़ा है बन पराठे का वो हमने रखना है। हल्के हाथों से इसको भी प्रेस करते हुए इसके ऊपर अच्छे से सेट कर लेना है। इसकी जो साइड्स हैं वो अच्छे से आपने सील करनी है, उंगलियों से दबाते हुए बिल्कुल अच्छे से आपने सील करना है ताकि जब इसको फ्राई करने लगें तो ये बिल्कुल भी खुले नहीं। और इसी तरह से हमने सारे बन पराठे के पेड़े बना के तैयार कर लेने हैं।
अब हम इन सारे बन पराठों को मीडियम फ्लेम पर, बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पे हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करना है। और जिस तरह से नॉर्मली हम पराठा फ्राई करते हैं उस तरह से भी हमने इस पराठे को नहीं बनाना है, इसको शैलो फ्राई ही करना है। इसकी डिटेल वीडियो आप ज़रूर देखिएगा ताकि जब आप भी ये आलू स्टफ बन पराठा बनाएं तो आपकी बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी ये बने और कहीं से भी आपका बन पराठा बिल्कुल भी बिखरे नहीं और बहुत ही क्रिस्पी बने। और इसकी स्टफिंग की रेसिपी भी आपको जो डिटेल वीडियो है ना उसी में मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी। इसके लेयर्स आप देखें कितनी परफेक्ट आए हैं, कितने अच्छे आए हैं। तो ये सहरी के लिए बेस्ट रेसिपी है, आप ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दें। जल्दी से फटाफट चलते हैं हमारी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ और देखते हैं अब हमने कौन सी और धमाकेदार रेसिपी बनाई है रमज़ान के लिए। तो चलिए जल्दी से चलते हैं हमारी उस रेसिपी की तरफ।
तो मैंने दोबारा यहाँ पर एक रोटी बेल ली है उसी डो में से लेके, और ये देखिए मैंने एक कैप लिया है, कोई भी आप किसी भी कंटेनर का कैप या बोतल का कैप ले लें, तकरीबन तीन इंच का होना चाहिए, मैंने आपको साइज़ दिखाया है इसका। और इस तरह से आप बस सर्कल कट कर लें, सारे डो में से सर्कल्स आप इस तरह से कट करके, या कुकी कटर अगर आपके पास है तो उससे आप ये सारे जितने भी आपको ये वाले स्नैक बनाने हैं आप उतने कट कर लें, हर एक सर्कल में से एक स्नैक हमारा बनेगा। तो इस जो हमारी डो है लेफ़्ट ओवर जो कटिंग के बाद रह गई उसको हम निकाल के साइड में कर लेंगे, उससे किसी और चीज़ में यूज़ करेंगे। तो ये हमने एक हमारी जो गोल हमने डो काट के रखी है इसको हम हाथ में लेंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे। एक साइड से फोल्ड करना है, फिर उसी के अपोजिट साइड से इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे, उसको फ्लिप करेंगे और हाथ के ऊपर इस तरह से सेट कर लेंगे। इसके बीच में हम आलू की फिलिंग रखेंगे और इसको अच्छे से ऊपर से इस तरह से पैक कर देंगे। इस तरह से पैक करना है, हर साइड से हमने इसको पैक करना है ताकि हमारी फिलिंग बिल्कुल भी फ्राई करते वक्त निकले नहीं बाहर। और इसके जो साइड्स हैं उसको भी हम अच्छे से सील कर देंगे, पहले अच्छे से सील करेंगे। अच्छा, जो हमने डिज़ाइन बनाया है ना जो आपको दिख रहा है, इसको आपने प्रेस नहीं करना वरना ये ख़त्म हो जाएगा। तो बस जब ये अच्छे से सील हो जाए, हमारी स्टफिंग अंदर चली जाए, तो आपने इसके कॉर्नर्स में इस तरह से उंगली और अंगूठे की मदद से इस तरह से आपने इसको डिज़ाइन देना है। हल्का हल्का सा पिंच करेंगे, दोनों साइड से परफेक्ट हमारा डिज़ाइन बनेगा। अच्छा, बस इसी तरह से आप सारे अपने स्नैक्स बना के तैयार कर लें। इन जितने भी स्नैक्स की रेसिपी अभी तक मैंने आपके साथ शेयर की है, फ्लावर समोसा हो या बन पराठा है या ये वाला स्नैक, ये सब फ्रीज़ हो सकते हैं। इन सबको फ्रीज़ करने का तरीका सेम ही है। आप किसी भी प्लेट वगैरह पे इसको पहले बना के और प्लेट के ऊपर ही इसको फ्रीज़ करें। जब ये फ्रीज़ हो जाए तो किसी भी जिप लॉक प्लास्टिक बैग में इसको डालें और इसको फिर आप फ्रीज़ कर दें। और जो हमारा फ्लावर समोसा है उसको आपने जब फ्रीज़ करना है तो उसके ऊपर, उस बैग के ऊपर, जिस भी प्लास्टिक बैग के ऊपर वो फ्लावर समोसा फ्रीज़ करें, उस बैग के ऊपर कोई भी वज़नी चीज़, हैवी चीज़ नहीं रखिएगा, वरना हमारे फ्लावर समोसे का शेप बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो इन बातों का आपने ख्याल रखना है फ्रीज़ करते वक्त। तो इस तरह से आपको जितने स्नैक्स की ज़रूरत है आप बनाएं, उसको आराम से फ्रीज़ कर दें। ये देखिए मैं प्लेट में रख के पहले फ्रीज़ करूँगी, फिर किसी भी प्लास्टिक बैग में आप इसको रख के फ्रीज़ कर सकते हैं। अब हमने उसी डो में से और छोटे छोटे से पेड़ तोड़ लिए हैं। अब इससे हम बनाएंगे मज़ेदार कचौरी। बनाने के लिए हम इस तरह से इसको एक छोटी सी कटोरी का शेप देंगे। बीच में हमने छोटा सा इसको कटोरी जैसा शेप देना है। देखिए हमारी छोटी सी कटोरी बन गई। इस इसके सेंटर में बिल्कुल बीच में हम आलू वाली स्टफिंग अपनी रखेंगे। उतनी ही रखिएगा जितनी इसमें स्पेस है, ओवर नहीं कीजिएगा वरना हमारी कचौरी अच्छे से सील नहीं हो पाएगी। तो बस वन टीस्पून मैंने इसमें ये आलू की फिलिंग रखी है, उसको अच्छे से सील कर दूंगी, बंद कर दूंगी, क्योंकि कहीं से भी अगर ये खुली रह गई तो फ्राई करते वक्त इसकी फिलिंग बाहर निकलने लगेगी। तो बस इस तरह से हम इसको प्रेस करेंगे और आपस में इस तरह से मिला देंगे और पोटली टाइप इसका बनाएंगे। और ऊपर जितनी भी डो एक्स्ट्रा उसको आप निकाल भी सकते हैं, वरना उसी के अंदर दबा दें। इस तरह से आपने हल्के हाथों से इसको प्रेस करना है, बिल्कुल भी बेलना नहीं है। हल्के हाथों से इसको प्रेस करें और इसको साइड में रख दें। इसको भी आप फ्रीज़ कर सकते हैं। इसको आप प्लेट में रखें और फ्रीज़ कर दें। जब ये फ्रीज़ हो जाए तो किसी भी जिप लॉक बैग में इसको डाल के आप फ्रीज़ कर दें, जब चाहे उसको फ्राई कर लें।
इससे पहले मैंने आपके साथ एक फ्लावर कचौरी की रेसिपी शेयर की थी जो बहुत ही मज़ेदार है। फ्लावर समोसे की अगर आपने रेसिपी नहीं देखी है ना तो इस रमज़ान आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वो फ्लावर कचौरी की रेसिपी देखने की, क्योंकि वंडरफुल रेसिपी है वो कचौरी की। हमारे पेटल्स जो कचौरी के खुलकर आए थे ना ऑयल में डालने के बाद, वो वाकई ही एक तो देखने में बड़ा मज़ा आता है उस रेसिपी को जब बनाते हैं, जब फ्राई करते हैं ना बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि हम वो कचौरी ऑयल में जाने के बाद फ्लावर की तरह, फूल की तरह खिलती हुई, उसके पेटल्स खिलते हुए निकलते हैं और बहुत ही मज़ेदार लगती है वो खाने में, बहुत ही खस्ता कचौरी होती है। तो हदीस देखते हैं। तो उन कचौरियों वगैरह को मैंने फ्रीज़ करने के लिए रख दिया एंड मैं आपको दिखाऊंगी फ्राई करने के बाद उसका लुक, फाइनल लुक। तो फ़िलहाल मैंने उस रो में से एक और रोटी बेली है इस तरह से, उसको हम कट्स करेंगे। इसकी भी डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ये बहुत ही मज़ेदार हमारा समोसा बनके तैयार होगा, देखने में बहुत ही गुड लुकिंग है और मिनी समोसा है, ताकि वेस्ट कुछ भी ना हो इस रमज़ान। तो इस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे। आप डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसकी फीलिंग भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, तो ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार ये समोसा हमारा बनकर तैयार हुआ था। खा के तो बस आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो इस तरह से बस हमने इसकी कटिंग करके इसको कंप्लीट करना है और बस इसके साइड्स में हमारी जो मज़ेदार सी फिलिंग हमने बना के रखी थी ना, वो बस डाल देंगे। फिलिंग आपने ज़रूर ज़रूर देखनी है, बहुत ही मज़ेदार ये फिलिंग की रेसिपी है, बिल्कुल भी आप मिस नहीं कीजिएगा। तो बस इस तरह से हम इसको शेप देंगे, दोनों कॉर्नर्स इसको उठाएंगे, उस तरह से इसको सील करेंगे, इसको पैक करेंगे और उसको इस तरह से टर्न करेंगे। और जो हमारा जो कॉर्नर है जहाँ पे हमने थ्री कट्स लगाए थे उससे इस तरह से इसको पैक करेंगे। और बस ये आसानी से हमारा प्यारा सा दिखने वाले समोसे का शेप बिल्कुल रेडी है, तैयार है। मेरी कोशिश ये है कि मैं आपको इस शॉर्ट सी वीडियो में अच्छे से समझा सकूँ, लेकिन फिर भी आपको कुछ अगर समझ में ना आए तो इसकी डिटेल वीडियो आप जाके देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस तरह से आपने प्रॉपर शेप में, अच्छे से शेप में आसानी के साथ ये समोसे बना
आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। और जितने भी हम स्नैक्स बना रहे हैं ना, सब अंदर से सॉफ्ट होंगे देर तक और ऊपर से क्रिस्पी रहेंगे, क्योंकि जो हमने दो में दही डाली है ना, उसकी वजह से ये सारे स्नैक्स अंदर से एकदम सॉफ्ट होंगे, ऊपर से क्रिस्पी होंगे। सभी के खाने का टेक्सचर बहुत ही मज़ेदार होगा। तो फुल डिटेल वीडियो इसकी भी आप देख लीजिएगा। तो इन सारे समोसों को मैं फ्रीज़ कर दूँगी, प्लेट में रख के फ्रीज़ किया, उसके बाद प्लास्टिक बैग में डाल के आप इसको फ्रीज़ करके रख सकते हैं। अभी मैं आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ कुछ ये समोसे। और इस
अब मैंने इतनी सारी चीज़ें फ्राई की कि मेरा तेल गंदा हो गया था, तो उसको साफ़ करने के लिए मैंने क्या किया, कॉर्नफ्लावर लिया और उसमें थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसको क्या करूँगी कि जो हमारा तेल है, जो गर्मा गर्म हमारा तेल है, गर्म ही तेल के अंदर हमने जो कॉर्नफ्लावर वाली लिक्विड स्लरी बना के तैयार की है ना, इसमें कोई भी लम्स ना हो, लिक्विड ही जो स्लरी हमने ये कॉर्नफ्लावर की तैयार की है, इसको हम गर्मा गर्म तेल में डाल देंगे। और ये देखें आपको तेल कितना गंदा गंदा सा दिख रहा है ना, इसमें मैंने इतनी सारी चीज़ें फ्राई कर ली। तो ये सारा जितना भी आपको दिख रहा है ना, आपको जले जले पीस दिख रहे हैं चीज़ों के, वो सारा इस कॉर्नफ्लावर में लग जाएगा और हम इसको ईज़िली निकाल लेंगे। मैं इस ऑयल को छानूंगी नहीं, अगर आप चाहें तो इस ऑयल को छान भी लें आप, आ, देखेंगे कि इसका कलर पहले ब्लैक था ऑयल का, और जब आप ये काम करेंगे ना उसके बाद इसका कलर काफ़ी लाइट हो जाएगा। हमारा जो तेल है, ऑयल है, उसका कलर बहुत लाइट हो जाएगा, मतलब ये अच्छे से साफ़ हो जाएगा। आ, लेकिन आपने इस तरह से आप करना नहीं है। बस अगर आपका तेल ज़्यादा गंदा हो गया है तो आप एक दो बार ये कॉर्नफ्लोर वाला काम कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं कीजिएगा, फिर अनहेल्दी भी हो जाता है ये तेल। तो मैंने फ़िलहाल इसको थोड़ा सा साफ़ कर लिया, इसका मैं छानूंगी नहीं क्योंकि अभी मैंने और फ्राई करना है चीज़ों को और मेरे पास टाइम बहुत कम है और भी चीज़ें जल्दी से आपको फ्राई करके दिखानी है। तो ये मेरा तेल काफ़ी हद तक साफ़ हो गया था, इसको छानूंगी तो मज़ीद साफ़ हो जाएगा, लेकिन ये इतना साफ़ हो चुका है कि अब मैं कोई भी चीज़ फ्राई करूँगी ना तो उसके ऊपर जो ब्लैक ब्लैक डॉट्स हो जाते हैं ना वो नहीं होगा। तो ये वाइट समोसा तैयार किए थे अलग शेप के, वो मैं इस ऑयल में डालूंगी और इसको मीडियम फ्लेम पे ही हमने फ्राई करना है।
मिनी।
थिक लेयर है ना जिस चीज़ की, उसको आपने मीडियम लो फ्लेम पे फ्राई करना है। जिस तरह से ये आपको दिख रहा है ये वाला स्नैक, इसकी लेयर्स ज़्यादा नहीं है, तो इसको और जो हमारी कचौरी है उसको आप मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लें। बाकी जो आपने देखा मिनी समोसा मैंने बनाया उसकी फोल्डिंग थोड़ी ज़्यादा है, तो उसको आपने तकरीबन मीडियम लो फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि वो अंदर से फ्राई हो जाए। इसके अलावा जो हमारा आलू बन पराठा है उसको भी आपने मीडियम लो फ्लेम पे फ्राई करना है। उसके अलावा जो हमारा मिनी फ्लावर समोसा है उसको भी आपने मीडियम लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है ताकि डो अंदर से पकी हुई हो, अच्छी से कच्ची ना रहे डो हमारी, तभी खाने में हमारे ये जो जितने भी स्नैक्स हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेंगे। तो ये आपने स्नैक्स ट्राई ज़रूर करना है, मतलब एक तीर से पांच निशाने लगाए हैं हमने, पांच डिफरेंट स्नैक्स हमने बनाए हैं जो अंदर से सॉफ्ट हैं, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी हैं। देर तक ये ऊपर से क्रिस्पी रहेंगे, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे। तो ये रेसिपीज़ अगर आपको अच्छी लगी हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर दें। तो ये सारी रेसिपीज़ मैंने बना के तैयार कर ली हैं, इसका फाइनल लुक्स आप देख लें सबके। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें क्योंकि रमज़ान से रिलेटेड बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ आने वाली हैं इस चैनल पर और भी। तो ये सबके फाइनल लुक देख लें। ये वाला समोसा जो है ना उसको आप बेस्ट कह सकते हैं, इसकी फीलिंग कितनी मज़ेदार है और साथ ही खाने में इसका टेक्सचर बहुत ही अमेजिंग है। तो इसको आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मिनी समोसा है और देखने में बहुत ही प्यारा है। तो मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।